Hello and welcome to BrijBala Education YouTube channel. आज के इस एजुकेशनल लेक्चर में बच्चों हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास नाइन के science chapter diversity in living organisms को। ये इस चैप्टर का पार्ट टू वीडियो है। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए करते हैं शुरू। प्लांट किंगडम से आज हमें स्टार्ट करना था। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि प्लांट्स को किस तरीके से फर्दर क्लासीफाई किया है बायोलॉजी एक्सपर्ट्स ने। सबसे पहले प्लांट्स के अंदर देखा जाता है कि प्लांट के पार्ट्स में डिफरेंशिएशन नहीं है या फिर डिफरेंशिएशन है। डिफरेंशिएशन का मतलब होता है कि उनका बॉडी कितना सिंपल है, कितना कॉम्प्लेक्स है। जैसे कि अगर मैं कंपेयर करूं एक अर्थवॉर्म को और ह्यूमंस को, एक केंचुए को और इंसान को, तो इंसानी शरीर के अंदर ज़्यादा टिश्यूज़, ज़्यादा तरह के टिश्यूज़, ऑर्गन्स पाए जाते हैं, तो इसलिए हमारे अंदर डिफरेंशिएशन ज़्यादा है as in comparison to an earthworm. तो वही चीज़, इसी तरह की डिफरेंशिएशन हम देखते हैं प्लांट्स में। अगर डिफरेंशिएशन नहीं है, वेल डिफरेंशिएटेड प्लांट पार्ट्स नहीं है, तो उन प्लांट्स को हम क्या कहेंगे? थैलोफाइटा कहेंगे। और अगर प्लांट्स के अंदर डिफरेंशिएशन है तो हम उनको दोबारा क्लासीफाई करेंगे। अब की बार हम देखेंगे कि प्लांट के अंदर वेस्कुलर टिश्यूज नहीं है या फिर प्लांट के अंदर वेस्कुलर टिश्यूज हैं। वेस्कुलर टिश्यूज क्या होते हैं? जाइलम और फ्लोएम को वेस्कुलर टिश्यूज कहा जाता है। जाइलम और फ्लोएम के बारे में लास्ट चैप्टर में, बायोलॉजी के लास्ट चैप्टर में हम डिस्कस कर चुके हैं। जो टिश्यूज फूड को ट्रांसपोर्ट करते हैं उनको फ्लोएम कहा जाता है। जो वाटर और मिनरल्स को ट्रांसपोर्ट करते हैं उनको जाइलम कहा जाता है। और जाइलम और फ्लोएम ही प्लांट के वेस्कुलर बंडल्स बनाते हैं। तो अगर वेस्कुलर टिश्यूज प्रेजेंट नहीं है तो उनको हम क्या कहेंगे, उन प्लांट्स को हम क्या कहेंगे? ब्रायोफाइटा। ठीक है। और अगर वेस्कुलर टिश्यूज हैं तो हम उनको दोबारा फिर से क्लासीफाई करेंगे कि वो सीड्स प्रोड्यूस करते हैं या फिर सीड्स प्रोड्यूस नहीं करते हैं। अगर वो सीड्स प्रोड्यूस नहीं करते, उनके अंदर वेस्कुलर टिश्यूज तो हैं लेकिन सीड्स प्रोड्यूस नहीं करते, तो हम उनको क्या कहेंगे? टेरिडोफाइटा। और अगर वो सीड्स प्रोड्यूस करते हैं तो हम दोबारा उनको क्लासिफाई करेंगे। इस बार हम देखेंगे कि उनके सीड्स नेक्ड हैं या फिर उनके सीड्स कवर्ड हैं, फ्रूट के अंदर प्रेजेंट हैं। ठीक है, नेक्ड सीड्स या फिर कवर्ड सीड्स हैं उनके पास। अगर उनके पास नेक्ड सीड्स हैं तो उनको हम कहेंगे जिम्नोस्पर्म्स। अगर उनके सीड्स फ्रूट्स के अंदर प्रेजेंट है, जैसे आम के अंदर गुठली प्रेजेंट होती है, आम का बीज प्रेजेंट होता है, तो उनको क्या कहेंगे हम? एंजियोस्पर्म्स कहेंगे। और एंजियोस्पर्म्स को आगे फिर से डिवाइड किया गया है। अगर उनके पास दो कोटिलिडन है तो डाइकोट प्लांट कहा जाएगा, और अगर उनके अंदर एक कोटिलिडन है तो उनको मोनोकोट प्लांट कहा जाएगा। अब मैं आपको डिटेल में जितने भी पांच ये पार्ट्स बने हैं प्लांट के, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा और जिम्नोस्पर्म्स, एंजियोस्पर्म्स, इनके बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। देखिए, बात करते हैं थैलोफाइटा की। थैलोफाइटा में वेल डिफरेंशिएटेड बॉडी डिजाइन नहीं होता, ये काफ़ी सिंपल प्लांट्स होते हैं, सिंपलेस्ट प्लांट्स भी कह सकते हैं इनको। थैलोफाइटा को हम एल्गी भी कहते हैं। अच्छा बच्चों, मैं आपको एक छोटी सी सजेशन यहाँ देना चाहूँगा कि, अ, आप एक कॉपी और पेन पे पॉइंट्स नोट कर लीजिए। मैं आपको पॉइंट्स बता देता हूँ। इससे जब भी आप इस चैप्टर को रिवाइज करेंगे तो आपको बुक में सिर्फ डायग्राम्स देखने की ज़रूरत पड़ेगी, बाकी जो भी, अ, रिटर्न है बुक के अंदर वो सारा आप उन नोट्स में से पढ़, पढ़ पाएंगे। पहला आप क्या लिखेंगे, ये बिल्कुल सिंपल प्लांट्स होते हैं, वेल डिफरेंशिएटेड बॉडी नहीं होती है, इनको एल्गी भी कहा जाता है। ये एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं, पानी के अंदर ही पाए जाते हैं, और इनके कुछ एग्जाम्पल स्पाइरोगाइरा, यूलोथ्रिक्स, क्लेडोफोरा, अल्वा, ये सारे इसके एग्जाम्पल्स हैं। ठीक है, आगे आता है आपका नेक्स्ट पार्ट ब्रायोफाइटा। फाइटा ब्रायोफाइटा को एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम भी कहा जाता है। अब इनको एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये नम जगह पे उगते हैं, ये ऐसी जगह पे उगते हैं, ऐसी मिट्टी में उगते हैं जो हमेशा गीली रहती है, जहां पानी वगैरह ज़्यादा होता है, जैसे कि नदी के किनारे पे जो मिट्टी होती है जिस, अ, वहां पे ये ज़्यादा उगते हैं, इसीलिए इनको एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम कहा जाता है। ठीक है, तो क्वेश्चन बन सकता है which plant category is called amphibians of plant kingdom and why. ठीक है, तो इनके, इन प्लांट्स के अंदर एक स्टेम लाइक स्ट्रक्चर होती है और एक लीफ लाइक स्ट्रक्चर होती है। ठीक है, काफी सिंपल प्लांट्स होते हैं ये भी, इतने वेल डिफरेंशिएटेड नहीं होते। एक स्टेम लाइक स्ट्रक्चर और एक लीफ लाइक स्ट्रक्चर होती है इनके अंदर। इनके पास जाइलम और फ्लोएम या वेस्कुलर बंडल्स प्रेजेंट नहीं होते। मोस और मार्शेंटिया इसके एग्जाम्पल्स हैं। आगे आता है टेरिडोफाइटा। टेरिडोफाइटा की बात करते हैं। टेरिडोफाइटा में रूट, स्टेम और लीव्स प्रेजेंट होते हैं। अब देखिए, थैलोफाइटा सिंपलेस्ट प्लांट थे, एल्गी थी, एल्गी को हम थैलोफाइटा बोलते हैं। ब्रायोफाइटा में एक स्टेम लाइक स्ट्रक्चर, एक लीफ लाइक स्ट्रक्चर था, वेस्कुलर बंडल्स प्रेजेंट नहीं थे। टेरिडोफाइटा के अंदर रूट, स्टेम और लीव्स प्रेजेंट होते हैं। इनके पास वेस्कुलर बंडल्स प्रेजेंट होते हैं वाटर कंडक्ट करने के लिए और फूड को कंडक्ट करने, वाटर को कंडक्ट करने के लिए इनके पास स्पेशलाइज्ड टिश्यू होते हैं। एग्जाम्पल्स इनके मार्जिलिया, फर्न्स, हॉर्सटेल्स इसके एग्जाम्पल्स हैं। ठीक है, तो ये था आपका थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा के बारे में। अब ये जो तीनों हमने पढ़ी हैं अब तक कैटेगरी, तीन तरह के जो प्लांट्स हमने अभी तक पढ़े हैं, इन तीनों के अंदर जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं वो हिडन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं, इनकॉन्स्पिशियस रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं, इनको कहा जाता है स्पोर्स। इनके जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं तीनों के जो हमने अब तक पढ़े हैं, इनके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को कहा जाता है स्पोर्स। इनके अंदर सीड्स नहीं बनते, बीज, फ्लावर्स, फ्रूट्स इनके अंदर नहीं बनते। इन तीनों ही प्लांट्स के अंदर जो हमने अब तक पढ़े हैं, इनके अंदर सीड्स, फ्लावर्स, फ्रूट्स नहीं बनते। ये रिप्रोडक्शन करते हैं स्पोर्स की हेल्प से। इनके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स क्या होते हैं, हिडन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं। इसीलिए इन तीनों प्लांट्स को, कौन से तीनों प्लांट्स को, थैलोफाइटा को, ब्रायोफाइटा को और टेरिडोफाइटा को मिला के क्रिप्टोगैम्स भी कहा जाता है। क्रिप्टोगैम्स का मतलब है, क्रिप्टो का मतलब हिडन, गैम्स का मतलब है रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स, यानी plants with hidden reproductive organs.
दूसरी तरफ जो प्लांट्स वेल डिफरेंशिएटेड होते हैं, जिनके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स अलग से होते हैं, वेल डिफाइंड होते हैं, जिनके अंदर सीड्स बनते हैं, ठीक है, ये सबसे मेजर पॉइंट है डिफरेंशिएशन का, जिनके अंदर सीड्स बनते हैं उनको क्या कहा जाता है, फेनिरोगैमी। ठीक है, तो एक तो हो गया क्रिप्टोगैमी, पहले तीनों को थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा को तीनों को मिला के क्रिप्टोगैमी कहा जाता है, और जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स को मिला के फेनिरोगैमी कहा जाता है। क्रिप्टोगैमी और फेनिरोगैमी में मेजर पॉइंट ऑफ डिफरेंस क्या है कि उनके अंदर हिडन ऑर्गन्स होते हैं रिप्रोडक्टिव के, रिप्रोडक्शन के, इनके अंदर वेल डिफाइंड ऑर्गन्स होते हैं। सीड फॉर्मेशन फनीरोगैमी में तो होता है, क्रिप्टोगैमी में नहीं होता है। ठीक है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से सीड्स जो बनते हैं वो फेनिरोगैम्स में बनते हैं। ठीक है, इनके पास जो सीड्स होते हैं, सीड्स के अंदर क्या-क्या होता है, सीड्स के अंदर एक तो एम्ब्रियो होता है, एम्ब्रियो यानी बेबी प्लांट, छोटा प्लांट जो आगे जाके फ्यूचर में जाके पौधा बनेगा, और स्टोर्ड फूड होता है। जब तक वो प्लांट अपने आप फोटोसिंथेसिस करके अपना फूड नहीं प्रिपेयर करने लग जाता, तब तक उसको फूड प्रोवाइड करने का काम सीड का ही होता है। ठीक है, तो अब इन फनीरोगैमी को आगे क्लासिफाई किया गया दो पार्ट्स में, जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स। यहाँ पे आएगा, यहाँ पे इस तरफ आएगा एंजियोस्पर्म्स। ठीक है, एक बार मैं आपको डिफरेंशिएट करना बता देता हूँ, डिफरेंशिएशंस क्या-क्या हैं क्रिप्टोगैमी और फेनिरोगैमी में, इन दोनों की डिफरेंशिएशन जो है मैं आपको करवा देता हूँ। देखिए, क्रिप्टोगैमी में स्पोर्स होते हैं क्रिप्टोगैम्स में, इसमें सीड्स होते हैं, हिडन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं, एक्सपोज्ड यानी properly well defined reproductive organs होते हैं। ये लेस इवॉल्व प्लांट्स हैं, ये हाईली इवॉल्व प्लांट्स हैं, यानी ये ज़्यादा डिफरेंशिएटेड हैं, इनके अंदर डिफरेंशिएशन कम पाया जाता है। थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा आते हैं, इसमें जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स आते हैं। एग्जाम्पल्स आप कर ही सकते हैं खुद। ठीक है, तो these are the major points of differences between cryptogamy and phanerogamy, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। Next comes gymnosperms and angiosperms. Gymnosperms का मतलब plant with naked seeds, gymno का मतलब नेक्ड, स्पर्म्स का मतलब, स्पर्मा का मतलब सीड, यानी इनके सी, इनके अंदर फ्रूट नहीं होता, ये नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं। देखिए आप ध्यान रखिए, जिम्नो और एनजीओ के बीच में मेजर डिफरेंस क्या है, फ्लावरिंग नहीं होती जिम्नो के अंदर, फ्लावर्स, फ्लावरिंग होती है एनजीओ के अंदर। ठीक है, नेक्ड सीड्स होते हैं जिम्नो के अंदर, कवर्ड सीड्स होते हैं एंजियोस्पर्मा के अंदर। ठीक है, this is the major point of difference. Naked seeds का मतलब फ्रूट्स जो होते हैं, फ्रूट्स आ सकते हैं एंजियोस्पर्म्स के ऊपर, फ्रूट्स नहीं आ सकते जिम्नोस्पर्म्स के ऊपर। ठीक है, जैसे अगर मैंगो की बात करूं तो मैंगो एक एंजियोस्पर्म है। वाई? क्योंकि आम की जो गुठली होती है उसके ऊपर कवरिंग होती है, बाहर आम होता है ना, आम का पल्प होता है, आम का छिलका होता है, तो कवर्ड सीड कहलाएगा वो। ठीक है, तो नेक्ड सीड्स होते हैं, पेरेनियल यानी साल में बारह महीने हरे रहते हैं ये प्लांट, एवरग्रीन होते हैं, साल में बारह महीने उगते हैं, वुडी होते हैं, लकड़ी के लिए जाना जाता है इनको, जैसे कि पाइन और देवदार, ये दोनों लकड़ी के लिए फेमस हैं। देवदार की लकड़ी का फर्नीचर काफ़ी महँगा होता है, तो लकड़ी के लिए, अच्छी क्वालिटी की लकड़ी के लिए इनको उगाया जाता है, ठीक है। तो एक ये पॉइंट ऑफ डिफरेंस भी इनमें लिखा जा सकता है, ठीक है। तो आगे आता है एंजियोस्पर्म्स। एंजियोस्पर्म्स का मतलब plant, plants with covered seeds. Angio का मतलब कवर्ड, स्पर्मा का मतलब सीड्स। इनको फ्लावरिंग प्लांट्स भी कहा जाता है क्योंकि इनमें फ्लावर्स आते हैं, ठीक है। सीड के ऊपर एक ओवेरी आ जाती है, ठीक है, और बाद में वो क्या बन जाता है, फ्रूट बन जाता है। जैसे कि हम मैंगो का एग्जांपल लेते हैं, अंदर की तरफ क्या है, ये गुठली है, इसके ऊपर क्या है, ये, ये जो, अ, खाने वाला हिस्सा है, इस खाने वाले हिस्से को हम क्या कहेंगे, ओवेरी कहेंगे इस पूरे को, ठीक है। ये आपको टेंथ क्लास में डिटेल में डिस्कस किया जाएगा, ठीक है, कि किस तरीके से जो फ्लावर है वो फ्रूट में तब्दील होता है, बाद में आएगा आपके सिलेबस में, ठीक है। प्लांट के सीड के अंदर, ठीक है, प्लांट के सीड के अंदर प्लांट के एम्ब्रियो के अलावा प्लांट के एम्ब्रियो के साथ क्या होते हैं, कोटिलिडन्स प्रेजेंट होते हैं। ध्यान रखिए आप इसको, ठीक है। कोटिलिडन्स प्रेजेंट होते हैं एंजियोस्पर्म्स के अंदर, कोटिलिडन्स प्रेजेंट नहीं होते जिम्नोस्पर्म्स के अंदर। कोटिलिडन्स को सीड लीव्स भी कहा जाता है क्योंकि, अ, ज़्यादातर केसेस में कोटिलिडन्स ग्रीन हो जाते हैं, सीड को जर्मिनेट करने में हेल्प करते हैं, सीड को जर्मिनेट होने के बाद फोटोसिंथेसिस में हेल्प करते हैं। That is why cotyledons are also called seed leaves, ठीक है। एंजियोस्पर्म्स को आगे दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। जिन एंजियोस्पर्म के सीड्स में सिंगल कोटिलिडन होता है उनको मोनोकोटिलिडनस या फिर मोनोकोट्स, और जिनके, जिन एंजियोस्पर्म प्लांट्स के सीड्स में दो कोटिलिडन्स होते हैं उनको डाइकोटिलिडनस या फिर डाइकोट प्लांट्स कहा जाता है, ठीक है। जिम्नो इसमें मोनोकोट्स और डाइकोट्स में भी मैं आपको डिफरेंसेस जो है एक बार डिस्कस करा देता हूँ। What are the major points of differences. जो एक कोटिलिडन होता है तो मोनोकोट, दो कोटिलिडन है तो होती हैं तो डाइकोट। इसमें फाइब्रस रूट देखिए इस तरह की रूट होती है, फाइब्रस रूट होती है मोनोकोट्स में। टैप रूट इस तरह की रूट होती है, एक मेन रूट होती है, साइड में से ब्रांचेस निकलती हैं, इस तरह की रूट होती है, अ, डाइकोट्स में। मल्टीपल ऑफ थ्री में तीन, छः या नौ पेटल्स होते हैं और इसमें फूल में चार या पाँच पेटल्स, चार या पाँच पंखुड़ियाँ होती हैं। लीफ वेनेशन में भी दोनों में डिफरेंसेस होता है, देखिए किस तरह की पैरेलल और रेटिकुलेटेड लीफ वेनेशन है दोनों के अंदर। अगर मैं जाइलम और फ्लोएम की बात करूँ तो जाइलम और फ्लोएम स्कैटर्ड होते हैं, देखिए कैसे फैले हुए हैं, और यहाँ पे जाइलम और फ्लोएम एक रिंग बनाए हुए हैं, ठीक है। जो पोलन ग्रेन होता है, पोलन ग्रेन के अंदर एक ही पोर, एक ही छेद पाया जाता है, मोनोकोट्स में, और डाइकोट्स में तीन छेद पाए जाते हैं। तो these are the primary differences between, main differences between monocots and dicot plants. ठीक है, तो स्टूडेंट्स पार्ट टू वीडियो में इतना ही। आगे हम इस लेसन को कंप्लीट कर देंगे हमारी पार्ट थ्री वीडियो में। पार्ट थ्री का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इससे पहले बच्चों, अगर आप इस चैनल पे नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें BrijBala Education यूट्यूब चैनल को, दबा दें नोटिफिकेशन बेल आइकन को, और जाने से पहले कमेंट में अपनी राय देना ना भूलें, वीडियो को लाइक ज़रूर से ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ आप इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you for being with us.